हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BANKING CAREER के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। मेरा नाम उमेश यादव है। दोस्तों, इस वीडियो में बात करेंगे IBPS PO salary के बारे में। आपको IBPS PO का सैलरी कितना मिलता है, पर्क और बेनिफिट क्या मिलता है, यानी आप अभी अभी बैंक ज्वाइन करने वाले हैं तो आपको शुरुआत में आपके अकाउंट में कितना पैसा आपको डिपॉजिट होगा, इसके अलावा सैलरी के अलावा क्या-क्या आप सभी को बेनिफिट मिलेगा। दोस्तों, ये काफ़ी कंप्लीट, अ, वीडियो है। मैंने इसमें सब कुछ रिसर्च करके एज पर जो गवर्नमेंट डाटा है आप सभी को क्या बेनिफिट मिलेगा सैलरी के अलावा, मैंने जो भी मेरे दोस्त लोग बैंक में जॉब करते हैं उन लोगों से भी मैंने डिस्कस किया। तो एक कंप्लीट वीडियो है दोस्तों, आप लोग इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। आप में से जो भी न्यू कैंडिडेट है अभी बैंकिंग का प्रिपरेशन कर रहे हैं, आप सबको ये, ये वीडियो देखिए, आपको काफ़ी मोटिवेट, मोटिवेशन मिलेगा यहाँ से, क्योंकि इसमें IBPS PO में सैलरी और पर्क है काफ़ी अच्छा है। इसको ज़रूर देखिए और इस वीडियो को ज़रूर लाइक कर दीजिए और शेयर ज़रूर कीजिएगा। दोस्तों, बात करते हैं सबसे पहले IBPS PO का सैलरी का जो स्ट्रक्चर है। सबसे पहले स्ट्रक्चर के बारे में बात करते हैं। बेसिक पे जो है दोस्तों आप सभी को पता है twenty three thousand seven hundred rupees आपका बेसिक पे है। इसमें आपको डीए जो होता है जिसको बोलते हैं डियरनेस अलाउंस, उस अभी जो मिल रहा है seventy six point one six ये गवर्नमेंट के वेबसाइट से मैंने लिया है। ये आपका हो जाएगा दोस्तों nine nineteen thousand four hundred thirty three point forty seven आपको मिलेगा, आपका डीए मिलेगा। स्पेशल अलाउंस जो है दोस्तों seven point seventy five percent मिलेगा बेसिक पे का, ये हो जाएगा आपका eighteen hundred thirty six point seventy five rupees हो जाएगा। सीसीए मिलता है दोस्तों जिसको बोलते हैं सिटी कंपनसेटरी अलाउंस जो होता है आपका जीरो परसेंट में मिलता है, थ्री और फोर परसेंट होता है, मैंने यहाँ पर थ्री परसेंट लिया है। ये हो जाएगा आपका seven hundred one one rupees हो जाएगा आपका। एच आर जो होता है दोस्तों हाउस रेंट अलाउंस जिसको बोलते हैं, ये मिलता है आपको सात परसेंट, आठ परसेंट और नौ परसेंट, ये डिपेंड करता है कि सिटी पर डिपेंड करता है। दोस्तों हमने यहाँ पर आठ परसेंट लिया है, ये है आपका eighteen hundred ninety six rupees हो जाएगा। दोस्तों ये जो हाउस रेंट अलाउंस जो है, लीज एकोमोडेशन जो है, इसमें काफ़ी ज़्यादा अमाउंट मिलता है, उसको आगे हम डिस्कस करेंगे। शुरुआत में जब आप ज्वाइन करेंगे तो आपको अभी दो तीन महीना के अंदर में आपको एच आर ही मिलेगा। उसके बाद जैसे आपको सिटी में आप फिक्स हो जाएंगे, जिस सिटी में आपका हो जाएगा पोस्टिंग, वहाँ पर आपको लीज एकोमोडेशन मिलता है, वो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट में मिलता है, उसको देखेंगे आगे हम। तो दोस्तों ये सब मिला दिया जाता आपका ग्रॉस सैलरी जो है आपका forty five thousand nine hundred twenty four point twenty two rupees हो जाएगा। ये आपका जो टोटल ग्रॉस सैलरी हो गया। आगे देखते हैं दोस्तों, अब ग्रॉस सैलरी में डिडक्शन भी होता है। आपका जो एन पी एस डिडक्शन होता है जिसको बोलते हैं नेशनल पेंशन सिस्टम, ये आपका टेन परसेंट ऑफ बेसिक पे और डी ए का होता है। ये आपका डिडक्शन हो जाएगा four thousand three hundred thirteen rupees point three four seven रुपीज़ आपका डिडक्शन हो जाएगा। उसके बाद यूनियन जो फ़ी होता है, स्टैंडर्ड फ़ी होता है आपका हंड्रेड, हंड्रेड फिफ्टी भी होता है, किसी किसी बैंक का हमने हंड्रेड रुपीज़ लिया है। और प्रोफेशनल टैक्स जो होता है टू हंड्रेड होता है। तो दोस्तों इसको माइनस कर दिया जाए तो आपको टोटल जो आपके नेट सैलरी जो है आपके अकाउंट में जो अभी डिपॉजिट होगा forty one thousand three hundred ten point eight seven three rupees मिलेगा। अप्रॉक्सीमेट आपको forty one thousand forty one के आपके अकाउंट में अभी आपको शुरुआत में आपके सैलरी मिलेगा। यानी आप अभी बैंक में ज्वाइन कर रहे हो तो आपको इतना आपके अकाउंट में आएगा। आगे जो बेनिफिट है उसको देखते हैं। ये तो आपका फोर्टी वन के जो है आपके अकाउंट में आएगा। और एक तरह से देखा जाए तो एन पी एस जो है आपका चार हज़ार तीन सौ जो डिडक्शन होता है ये वाला, ये भी आपके अकाउंट में ही जाता है, ये बाद में आपको मिलता ही है और इतना ही आपको अमाउंट जो होता है सरकार भी पे करता है, तो ये भी आपके अकाउंट में ही जाता है, तो ये भी आपको सैलरी में ही कंसीडर किया जाएगा। लेकिन आपको जो मिलेगा आपके अकाउंट में अभी आएगा शुरुआत में आपको फोर्टी वन की आपको अभी शुरुआत में आपको अकाउंट में मिलेगा। अब दोस्तों इसमें पर्क जो है वो क्या मिलता है उसको देखते हैं। पर्क में दोस्तों आपका मेडिकल जो अलाउंस है वो आपको एनुअल मिलता है, आपको एट थाउजेंड रुपीज़ आपको मिलता है। इसको पर मंथ देखा जाए तो अप्रॉक्सीमेट आपका six hundred sixty six rupees होता है। न्यूज़पेपर का दोस्तों डिपेंड करता है बैंक पर, जनरली कोई बैंक ढाई सौ देता है, कोई देता है थ्री फिफ्टी देता है, कोई थ्री एटी भी देता है। तो जैसे बड़े बड़े बैंक है, जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा हो गया, केनरा बैंक हो गया, ये सब जो बैंक है थ्री हंड्रेड एटी रुपीज़ पे देता है। मैंने आपको एक स्टैंडर्ड ले लिया है, थ्री हंड्रेड रुपीज़ आपको न्यूज़ का, का मिलेगा न्यूज़पेपर का। इंटरटेनमेंट जो होता है उसके लिए भी मिलता है दोस्तों, ये भी थ्री हंड्रेड मैंने अप्रॉक्सीमेट पकड़ लिया है। और फर्नीचर जो मेंटेनेंस होता है दोस्तों, ये जो होता है फाइव हंड्रेड होता है आपका। इसको आगे देखेंगे दोस्तों, फर्नीचर में जो है आपको मैक्सिमम वन लाख तक आपको एडवांस मिलता है। ऐसे आपको मैंने यहाँ पर स्टैंडर्ड जो है आप फाइव हंड्रेड रुपीज़ मैंने पकड़ लिया है। टेलीफोन बिल भी मिलता है दोस्तों, थ्री हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ के आसपास में मिलता है। और क्लीनिंग एक्सपेंसेस जो होता है, क्लीनिंग एक्सपेंसेस जो होता है फाइव हंड्रेड रुपीज़ मिलता है। यानी इसको सबको मिला दिया जाए तो two thousand six hundred sixteen rupees आपको ये भी एक्स्ट्रा आपके अकाउंट में आपको पर मंथ जो है आपके अकाउंट में मिलेगा। अप्रॉक्सीमेट आपको ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड रुपीज़ आपके अकाउंट में मिलेगा। आगे देखते हैं दोस्तों और क्या क्या आपको बेनिफिट मिलता है। लास्ट में हम टोटल करेंगे कि कितना आपका जो है नेट सैलरी आपके अकाउंट में होगा, डिपॉजिट होगा। दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट है लीज एकोमोडेशन के बारे में। हमने शुरुआत में बात किया था एच आर जो है हाउस रेंट एडवांस जो है उसमें शुरुआत में आप ये करेंगे, ज्वाइन करेंगे तो आपका जो ब्रांच है आ, दो महीना तीन महीना के अंदर में आपको चेंज भी होते रहता है। उस समय आपको लीज एकोमोडेशन नहीं मिलता है। जब आप एक बार स्टेबल हो जाते हैं तो आपको लीज एकोमोडेशन मिलने लगता है। लीज एकोमोडेशन काफ़ी ज़्यादा है दोस्तों। आपको मेजर सिटी की बात करें तो पंद्रह हज़ार से लेकर के सत्रह हज़ार के बीच में आपको मिलता है। टॉप क्लास सिटी की जैसे बात करें, जैसे मेट्रो सिटी हो गया, मुंबई हो गया, आपका दिल्ली हो गया, बेंगलुरु हो गया, ये सब बड़े बड़े सिटी है, कोलकाता, यहाँ पर आपको सत्रह से बीस हज़ार तक आपको लीज एकोमोडेशन यानी आपको जो फ्लैट का जो रेंट है वो आपको मिलता है।
क्लास ए सिटी की बात करें तो दोस्तों दस से तेरह हज़ार मिलता है। क्लास बी सिटी की बात करें तो दोस्तों आठ हज़ार से बारह हज़ार के बीच में मिलता है। और क्लास सी सिटी की बात करें तो छः हज़ार से लेकर के साढ़े सात हज़ार तक आपको रेंट मिलता है। ये आपका स्टैंडर्ड चार्जेस है, आपको इतना रेंट मिलता है। यानी आप पकड़ लो कि आपको टेन की आपको रेंट जो है आपके मिलेंगे। रेंट मिलने के लिए आपको ये आपके अकाउंट में नहीं आता है, आप जहाँ भी रहेंगे आपको वहाँ के ऑनर जो है वो एग्रीमेंट होगा, उसी के अकाउंट में पैसे जो है आपके ट्रांसफ़र होते हैं। यानी आप एक स्टैंडर्ड पकड़ लो कि आपको टेन थाउजेंड पर रुपीज़ आप क्लास वन सिटी में हैं तो आपको वो चीज़ें मिलेगी रेंट के लिए। उसके बाद बात करते हैं दोस्तों, इसमें जो आता है पर्क बेनिफिट में आपका पेट्रोल जो है, पेट्रोल भी मिलता है। इसके लिए आपको ये आपके नाम पर जो है आपकी गाड़ी होनी चाहिए, आपका टू व्हीलर हो या फोर व्हीलर हो, आप जॉब आपकी लगी है तो आपके नाम पर होना चाहिए। पेट्रोल की बात करें तो अर्बन एरिया में चालीस लीटर तक मिलता है, डिपेंड करता है बैंक पर, कोई बैंक ज़्यादा देता है कोई कम देता है। सेमी अर्बन में जो है थर्टी फाइव लीटर के आसपास में मिलता है। टॉप क्लास सिटी की बात करें दोस्तों तो यहाँ पर पचास लीटर के आसपास में भी पेट्रोल मिलता है। जैसे बड़े बड़े सिटी की बात किया, जैसे मुंबई दिल्ली की बात किया, यानी एवरेज आप पकड़ लीजिए कि चालीस लीटर भी आपको पेट्रोल मिलता है। तो आज का रेट में आपको एटी थ्री रुपीज़ आई थिंक है, तो एटी ही पकड़ लीजिए, यानी आपको चालीस इंटू अस्सी भी करोगे तो आपको बत्तीस सौ रुपया जो है आपको पर मंथ आपके अकाउंट में ये भी मिलेगा, आपको पेट्रोल का भी मिलता है। तो ये सब चीज़ें हैं, आगे हम सबको ऐड करेंगे दोस्तों। ये चीज़ आपको मैं जो मिलता है वो सब मैं बता दे रहा हूँ। मैंने चालीस लीटर का ही पकड़ा, आपको चालीस लीटर भी मिलता है अर्बन सिटी में, आपका सेमी अर्बन में थर्टी फाइव लीटर मिलता है, टॉप क्लास सिटी में पचास लीटर मिलता है, लेकिन मैंने स्टैंडर्ड एक चालीस लीटर ही आपको पकड़ा और रेट भी मैंने एटी रुपीज़ ही पकड़ा है। उसके बाद दोस्तों आपको अदर जो बेनिफिट है इसमें, जैसे आपका जो एल टी सी जो होता है, लीव ट्रैवल कंसेशन जिसको बोलते हैं, आपका प्रोबेशन पीरियड ख़त्म हो गया या आप कहीं घूमने जा रहे हैं अपने फैमिली के साथ, तो ये जो आपका अमाउंट जो है आपको मिलता है। इसके बाद जो फर्नीचर एडवांस भी मिलता है दोस्तों, यानी आपका जैसे आप फर्नीचर एडवांस लेना चाहते हैं तो आपको आपको वन लाख रुपये तक आपको एडवांस मिलता है, तो ये बेनिफिट है दोस्तों। उसके बाद लोन फैसिलिटी आप सबको पता है कि लोन फैसिलिटी आपको घर खरीदने के लिए, कार खरीदने के लिए काफ़ी कम आपका जो प्रोबेशन पीरियड ख़त्म हो जाएगा, उसके बाद काफ़ी कम आपका जो है जो इंटरेस्ट रेट है उस पर मिलता है। तो ये सब चीज़ें बेनिफिट मिलता है, फेस्टिवल एडवांस भी मिलता है, एस बी आई वगैरह मिलता है, यहाँ भी मिलता है। तो ये चीज़ें हैं दोस्तों, आपको इतना सारा बेनिफिट मिलता है। अगर आप शुरुआत में बैंक ज्वाइन कर रहे हो तो आपको शुरुआत में तो ये आपका एल टी सी नहीं मिलेगा, आपको जैसे प्रोबेशन पीरियड ख़त्म होगा उसके बाद मिलेगा। तो ये सब सारा बेनिफिट है। अब सबको दोस्तों ऐड कर दिया जाए तो आपके अकाउंट में कितना शुरुआत में आता है। जैसे नेट सैलरी की बात किया था हमने तो फोर्टी वन थाउजेंड अप्रॉक्सीमेट आया था। उसके बाद बेनिफिट जो मैंने ऐड किया था तो ट्वेंटी सिक्स हंड्रेड अप्रॉक्सीमेट आया था। पेट्रोल की बात करें दोस्तों तो थर्टी टू हंड्रेड आया था। और हाउस रेंट यानी लीज एकोमोडेशन की स्टैंडर्ड हमने पकड़ा है तो आपका दस हज़ार ही पकड़ लो, यानी ये भी तो आपके अकाउंट में ही आएगा। अगर आप नहीं लेते तो आपको तो अपने पास से ही पे करना पड़ता ना।
तो ये टो टोटल मिला दिया जाए दोस्तों तो 57,000 के आसपास में होता है। इसमें आप टू के जो आपका हाउस रेंट जो था आपने वहाँ लिया था उसको हटा दीजिए, तो फिर भी आपके अकाउंट में जो है शुरुआत में जो है 55 के आपके अकाउंट में आप अभी ज्वाइन करते हो तो आपको 55 के के आसपास में आपके अकाउंट में जो है पैसे ट्रांसफ़र होंगे। यानी आपको काफ़ी अच्छा सैलरी है, आप देख सकते हो 55,000 जो है आपको शुरुआत में आपके अकाउंट में इतना सैलरी आएगा। एक काफ़ी अट्रैक्टिव सैलरी है, इसमें इतना बहुत सारा बेनिफिट है। जैसे आपका प्रमोशन होगा, जैसे आप आपका ये होगा, आप आगे बढ़ोगे, आपका स्किल बढ़ेगा, उसके अनुसार से ये सब चीज़ें आपको बढ़ेगा। और उसके बाद जे आई बी सी आई बी क्वालिफाई कर लेते हो तो आपको इंक्रीमेंट भी होता है, उस पर भी आगे से आगे हम वीडियो बनाएंगे। जे आई बी सी आई बी कर लेता है जो जो बैंकर, उनको कितना पेमेंट मिलता है, कितना इंक्रीमेंट होता है, तो इस पर मैं आने वाले टाइम में वीडियो बनाने वाला हूँ। सभी जितने सारे बैंकों का सैलरी है, क्या जो आपका प्रमोशन है कैसे होता है, आपको क्या क्या एग्जाम उसमें फेस करना होता है, ये सब चीज़ आने वाले टाइम में डिटेल वीडियो मिलेगा दोस्तों। I hope आप लोगों को इसमें कंप्लीट जो इन्फॉर्मेशन मैंने बताना चाहता था आप सबको मिल गया होगा। मैंने काफ़ी रिसर्च करके वीडियो बनाया है, इस टाइप का वीडियो आपको यूट्यूब पर नहीं मिलेगा। आपको जो भी बेनिफिट मिलता है, आपके नेट सैलरी जो आपके अकाउंट में ट्रांसफ़र होगा, मैंने सब कुछ बता दिया। I hope आप लोगों को दोस्तों अच्छा लगा होगा। इस वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिए, दोस्तों को शेयर जरूर कर दीजिएगा दोस्तों, और चैनल पर नए हैं तो जरूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। Thank you so much, God bless you.